हेलो एंड welcome दोस्तों, स्वागत है आपका Target For IQ में। आज के हम टॉपिक में डिस्कस करने जा रहे हैं हाइड्रोक्सी क्लोरोक्विन, ठीक है। तो ये जो चर्चाओं में आई है कोविड नाइन्टीन यानी कोरोना वायरस को लेकर चर्चे में आई है, और असल में इसका जो यूज़ है, जो इसका प्रयोग है, वो मलेरिया को के इलाज के लिए किया जाता है। साथ में इसका प्रयोग जो है आर्थराइटिस के उपचार में भी किया जाता है। और जब द्वितीय विश्व युद्ध हुआ था उन्नीस सौ उनतालीस से 1945 तक, तो उस इस दवा का तब आविष्कार किया गया था। और ये मलेरिया के साथ साथ मांसपेशियों, जोड़ों के दर्द, स्किन रैशेज और लंग्स थकान लाइट और बुखार आदि के प्रयोग में की जाती है। अब जान लेते हैं कि इसका उपयोग क्यों सुरक्षित है, क्योंकि अभी न्यूज़ में कोविड नाइन्टीन के उपचार के लिए हाइड्रोक्लोरोक्विन का उपयोग का सुझाव दिया गया था। इस दवा के साइड इफ़ेक्ट भी हैं और दवा का साइड इफ़ेक्ट ये है कि हार्ट हार्ट ब्लॉक हो जाता है, हार्ट रिदम जो है वो डिस्टर्बेंस हो जाती है, चक्कर आना, जी मिलचाना, इससे ज़्यादा इसका अगर सेवन करते हैं तब हो जाता है। लेकिन अगर इसे डॉक्टर की सलाह पर इसका यूज़ किया जाए तो काफ़ी हद तक ये एंटी बायोटिक एंटीबायोटिक का काम करती है। और इसके साथ साथ ये भारत से यूएसए ने, साथ में ब्राज़ील ने, तमाम अन्य देशों ने भारत से इसकी मांग की है, ठीक है। तो भारत में तो अभी खैर प्रचुर मात्रा में उपलब्ध है और काफ़ी कारगर साबित हो रही है कोविड नाइन्टीन के लिए। थोड़ा से इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन जान लेते हैं। हाइड्रोक्लोरोक्विन का रासायनिक सूत्र क्या है? तो उसका रासायनिक सूत्र है C eighteen H twenty six C I N three और ओ। इसका ये सूत्र है, ये आप लोगों को याद रखना है। और इसका व्यापारिक नाम क्या है? तो वो है प्लेक्विनिल, इसको आप लोगों को याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट है क्लोरोक्विन का रासायनिक सूत्र क्या है? क्लोरोक्विन, तो वो है सी, क्लोरोक्विन में बस ओ ऐड नहीं हो रहा है, ठीक है, ये आप लोगों को याद रखना है। और हाइड्रोक्सी, हाइड्रोक्सी अगर इसमें ऐड हो रहा है तो उसमें फिर जो है ओ भी ऐड हो जा रहा है। इसके जो आविष्कारक हैं वो है हैंस एंडर्सबर्ग, एंडरसेग, इनको याद रखना है, हैंस एंडरसेग, ठीक है, इसके जो है आविष्कारक हैं। और इसका लॉकडाउन की अवधि 30 अप्रैल 2030 तक बढ़ाने वाला भारत का पहला राज्य ओडिशा बन गया, ये आप लोगों को याद रखना है। वायुमंडल में ऑक्सीजन का कितना प्रतिशत है? 21%। मेडिकल ऑक्सीजन क्या है? यह शब्द ऑक्सीजन है जिसमें 99.5% ऑक्सीजन होता है जो पेशेंट को दिया जाता है, ये आप लोगों को याद रखना है। और नेक्स्ट है वायुमंडल, पृथ्वी में सबसे पुराना जीव कौन सा है? तो वह है नील हरित शैवाल, ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। इसके बाद है विटामिन में कौन सा हार्मोन हो जाता है? विटामिन को कौन सा है? तो कहा जाता है डी। आ, किस विटामिन को हार्मोन कहा जाता है? तो डी विटामिन को हार्मोन भी कहा जाता है, ठीक है। आप मुझे बताइएगा विटामिन डी का मुख्य स्रोत क्या है, ठीक है। नेक्स्ट है निषेचन की क्रिया कहाँ होती है? तो होती है अंडवाहिनी में यानी ओविडक्ट में। और ये मतलब वो है कि जैसे ड्यू टू ड्यूरिंग ऑफ the pregnancy तो उसके जो भ्रूण में जो बच्चा बनता है तो उस वाली प्रक्रिया को निषेचन बोलते हैं, ठीक है। तो ये कुछ क्वेश्चंस थे किलो हाइड्रोक्लोरोक्विन से रिलेटेड। I hope आपको समझ में आ गए होंगे। Thank you, जय हिंद।